नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे जल्दी प्रेगनेंसी के बारे में। सबको जल्दी प्रेगनेंसी चाहिए, सबका एक सवाल है, मैम कब एग्जैक्टली रिलेशन बना लें कि हमें कंसीव हो जाए। कुछ पेशेंट्स बोलते हैं मैडम हम पीरियड के ख़त्म होने के बाद से कंटिन्यूसली रिलेशन में रहते हैं। कुछ पेशेंट्स बोलते हैं मैम हम हफ्ते में दो दिन रिलेशन में रहते हैं। कुछ पेशेंट्स बोलते हैं मैम हम एक दिन छोड़कर एक दिन साथ में रहते हैं। तो एग्जैक्टली आप किन दिनों में साथ में रहें या वीक में कितनी बार रिलेशन बनाएं कि आपको कंसीव हो जाए या आपको प्रेगनेंसी हो जाए, ये समझने के लिए सबसे पहले आपको ये समझना ज़रूरी है कि पुरुष के शुक्राणु की यानी कि हस्बैंड के स्पर्म की लाइफ कितनी है और आपके एग की लाइफ कितनी है। हस्बैंड के स्पर्म की लाइफ 24 आवर्स टू 48 आवर्स है। तो यानी कि अगर आपने एक तारीख को संबंध बनाया तो उनका शुक्राणु तीन तारीख तक आपकी बॉडी के अंदर सर्वाइव करता है, लाइव रहता है। फीमेल का एग 24 आवर्स तक लाइव रहता है, यानी 24 घंटे जिंदा रहता है। तो अगर आपका बीज मान लो सोमवार को रिलीज हुआ तो वो मंगलवार को यानी 24 आवर्स तक वो जीवित रहता है और आपके कंसीव करने के चांसेस हैं। तो इस हिसाब से अगर आप एक दिन छोड़कर एक दिन, ऐसा पीरियड के जो ओव्यूलेशन या फर्टाइल डेज हैं यानी पीरियड के दसवें दिन से पीरियड के अठारहवें से बीसवें दिन तक अगर आप एक दिन छोड़कर एक दिन साथ में रहते हैं तो आपके प्रेगनेंसी के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। अब आप मुझसे पूछेंगे मैडम हम रेगुलर साथ में क्यों ना रह लें, क्योंकि हमें क्या पता वो कब फर्टिलाइज होने वाला है। उसका कारण ये है कि पुरुष का शुक्राणु 48 आवर्स तक लाइव रहता है, डेट इज़ ओके, लेकिन एक लिमिट है स्पर्म काउंट की। अगर आपने आज भी रिलेशन बनाया तो सपोज आज आपके हस्बैंड का सीमेन काउंट 60 मिलियन है, आपने कल रिलेशन बनाया तो it would be around 40 million, आपने परसों बनाया it would be around 20 million, आपने और बाद में बनाया तो it would start goes on decreasing. तो जिस दिन आपका एग्जैक्टली ओव्यूलेशन हुआ उस दिन तक या उससे एक दो दिन पहले अगर वो सीमेन के अंदर स्पर्म काउंट बहुत कम रह जाता है तो आपके फर्टाइल डेज होते हुए भी, आपके रिलेशन बनाने के बावजूद भी आपके कंसीविंग के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। तो I hope अब आप समझ गए होंगे रेगुलर रिलेशन क्यों नहीं बनाना चाहिए, ऑल्टरनेटिव बनाने के क्या फ़ायदे रहते हैं और कंसीविंग के लिए जो अच्छे दिन हैं या जो फर्टाइल डेज हैं वो कौन से हैं। ये एक जेन्युइन सजेशन है। अगर आप एक्यूरेसी पे जाना चाहते हैं तो आप फॉलिकुलर मॉनिटरिंग करवा सकते हैं, यानी कि अंडे की जांच। फॉलिकुलर मॉनिटरिंग अल्ट्रासाउंड में वो एक प्रोसीजर है जिसमें एग्स देखे जाते हैं कि आपका एग पीरियड के दसवें दिन पर कितना है, ग्यारहवें दिन पे कितना है, बारहवें दिन पे कितना है, कितना एम एम होकर वो रप्चर हो जाता है और जिस दिन वो रप्चर हुआ उस दिन से 24 घंटे के अंदर अगर आप साथ में रहते हैं तो आपके प्रेगनेंसी के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। तो आई होप मैंने आपके क्वेश्चंस का आंसर देने की जो कोशिश की है उसमें मैं सफल हुई होंगी और अब आप जानते हैं कि आपके फर्टाइल डेज़ में आपको कैसे साथ में रहना है ताकि आपके कंसीविंग के चांसेस बढ़ जाएं। इस उम्मीद के साथ कि अब आप सही तरीके से रिलेशन बनाएंगे, फर्टाइल डेज़ में ट्राई करेंगे और जल्दी कंसीव कर लेंगे, हम आपको नमस्ते कहना चाहते हैं और आपसे गुजारिश है Aasha Ayurveda का चैनल ज़रूर लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर भी कीजिए। तब तक के लिए धन्यवाद।